हरे कृष्णा। तो प्रश्न ऐसे है कि कि भगवत गीता में ये चतुर्श्लोकी क्या है? तो चतुर्श्लोकी जो है ये चार श्लोक हैं भगवत गीता में, जिसमें पूरा भगवत गीता का संक्षेप या भगवत गीता का सार हम समझ सकते हैं। तो श्रीमन चैतन्य महाप्रभु जो है उन्होंने कहा कि वेद शास्त्र जो है जितना भी आप अभ्यास करेंगे तो वेद शास्त्र जो है मुख्य तीन चीज़ के बारे में बता रहे हैं कि एक जो है संबंध ज्ञान, कि संबंध क्या है, हम कौन हैं, भगवान क्या है, हम और भगवान का संबंध क्या है, ये सारी चीज़ जो है भगवान के बारे में, हम जीवात्मा के बारे में, तो ये सारी चीज़ जो है ये संबंध ज्ञान, ये पहला है। दूसरा जो है अभिधेय ज्ञान, कि वो प्रोसेस जो है कैसे ये नॉलेज को हम अप्लाई कर सकते हैं, है ना। ये प्रोसेस जो है कि भगवान को और निकट से जाना, ये बोलते अभिधेय ज्ञान। और तीसरा जो है प्रयोजन ज्ञान, इसका क्या प्रयोजन है, क्या फल हम मिलने वाले हैं इसमें, है ना, क्या फ़ायदा है, क्या नफ़ा है, है ना। सो ये तीन चीज़ जो है, सारे वेद ज्ञान, सारे शास्त्र है जो केवल ये तीन चीज़ के बारे में चर्चा कर रहे हैं। और अब हम देखेंगे भगवत गीता में ये चार बीज श्लोक या चतुर्श्लोकी भगवत गीता में कैसे सारांश संक्षेप में पूरा गीता का ज्ञान बता रहे हैं और साथ ही साथ ये तीनों चीज़ को भी चर्चा कर रहे हैं। तो ये चतुर्श्लोकी जो है दसवां अध्याय आठवां श्लोक से लेके ग्यारहवां श्लोक तक, और पहले श्लोक जो है, जो आठवां श्लोक जो है वो संबंध ज्ञान के बारे में बता रहे हैं। चलो हम देखेंगे ये श्लोक है दसवां अध्याय आठवां श्लोक। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को बताया इस तरह है। अहं सर्वस्य प्रभवो मतः सर्वं प्रवर्तते इति मत्वा भजन्ते मां बुधा भाव समन्वितः। तो यहाँ पे ये संबंध ज्ञान के बारे में चर्चा कर रहे हैं कि भगवान कौन है। भगवान कहते हैं यहाँ पे अहम सर्वस्य प्रभावो, सब चीज़ जो है मेरा प्रभाव से आते हैं, मतलब सारे चीज़ जो है उसका स्रोत कौन है, भगवान ही है। फिर वापस भगवान कहते हैं मतफ सर्वम प्रवर्तते, मेरे से ही सब चीज़ जो है निर्माण हो जाते, सब चीज़ प्रकट हो जाते हैं। मतलब इसमें हम समझ सकते हैं कि परम पुरुष नियंत्रक पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान कौन है, श्री कृष्ण है। अहम सर्वस्य प्रभवो मतः सर्वम प्रवर्तते। फिर बाद में भगवान बता रहे इति मत्वा भजन्ते माम, जो जो लोग इस चीज़ों या मेरे बारे में जानते हैं, इति मत्वा भजान्ते माम, वो लोग मेरा भजन करते, मेरा पूजा करते, मेरा भक्त बन जाते। कैसे, किस तरह से भक्ति करते, बुधा भाव समन्विता, हृदय पूर्वक और बुद्धि पूर्वक दोनों लागू करके मेरा सेवा या मेरा भक्ति कर रहे हैं। तो इसमें हम देख सकते कि भक्ति जो है एक भावुक चीज़ नहीं है, क्योंकि साथ ही साथ बुद्ध भी है, मतलब बुद्धि भी लगाते हैं, न केवल कुछ स्पेकुलेशन, केवल एक, अ, सिद्धांतिक चीज़ है, नहीं, साथों साथ भाव भी लगते हैं। तो ये दोनों चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिस कर कर के साथ साथ में उसका ज्ञान भी उपयोग करना चाहिए, है ना। तो ये जो है संबंध ज्ञान। दूसरा श्लोक हम देख सकते हैं जो दसवां अध्याय नौवां श्लोक है, ये जो है अभिधेय ज्ञान के बारे में, ये प्रोसेस कैसे ये संबंध ज्ञान को अप्लाई करने का। तो भगवान बता रहे हैं, मच्चिता मद्गत प्राण बोधयन्त परस्परं कथयन्तश्च मां नित्यं तुष्यन्ति च रमन्ति च। वो बोला ऐसे भक्त जो है मच्चिता मद्गता प्राणा, वो ह-, उनका चित्त जो है, उसका चिंतन जो है, उसका जो सोच है, वो हमेशा मेरे बारे में ही सोच रहे हैं। मद्गता प्राणा, उसका जो लाइफ है, उसका जो, अ, आयु जो है, प्राण है, वो हमेशा मेरे लिए ही दे रहे हैं। बोधयंत परस्परम, वो एक दूसरे परस्पर, एक दूसरे के साथ क्या करते, बोधयंत मतलब वो, अ, प्रचार करते या सिखाते या बताते, है ना। क्या बताते भगवान के बारे में। कथयन्तश्च माम नित्यम, वो कथा करते, कृष्ण कथा करते, है ना, एक दूसरे के बारे में हमेशा। तो जितने भी उसका चर्चा व जो भी है वो सब भगवान को ही संबोधित करते हैं। और इस तरह भक्त जो है, जो मच्चित मद्गत प्राण भक्त जो है, वो हमेशा तुष्यंती मतलब तुष्टि, सेटिस्फाई, और रमंती आनंद लेते हैं, रमन एंजॉय करते हैं और साथ ही साथ संतुष्ट भी बन जाते हैं। देखो कृष्ण कथा, कृष्ण कथा बोलने से ही भक्त जो है वो संतुष्ट बन जाते हैं और साथ ही साथ रमन भी हो जाते हैं, एंजॉय भी होते हैं। फिर हम आगे देखें दो आखिरी श्लोक जो है, दसवां श्लोक और ग्यारहवां श्लोक, ये दोनों प्रयोजन ज्ञान के बारे में बता रहे हैं। ठीक है, हम भगवान के बारे में जानते हैं और भगवान का भक्ति करते हैं पूरा हृदय पूर्वक, मन पूर्वक, बुद्धि पूर्वक, भाव पूर्वक, है ना। तो इसमें क्या लाभ मिलने वाले हम, भगवान क्या करना करेंगे हमारे लिए, तो इसमें भगवान बता रहे हैं दसवां श्लोक जो है, तेषां सतत युक्तानां, तो जो जो लोग ऐसा सतत युक्त, सतत में युक्त हैं भक्ति में, भजताम प्रीतिपूर्वकम, और प्रीतिपूर्वक मतलब पूरा प्रेम पूर्वक वो मेरा पूजा करते हैं। दधामि बुद्धि योगम तम, मैं ऐसे ऐसे भक्तों को बुद्धि देते हैं, भक्ति देते हैं कि किस प्रकार से आप मेरे को पूजा या भक्ति कर सके हैं। ये न माम उपयान्ति ते, ताकि ये लोग को मेरे पास आ सके हैं।
तो वास्तव में भगवान परमात्मा के रूप हृदय में है और जितना हम भक्ति कर रहे हैं, जितना हम भक्त बन जाते हैं, तो भगवान हृदय के अंदर ही प्रेरणा या आइडिया देते हैं हमको, इंस्पिरेशन देते हैं हमको, चलो चलो। किस चीज़ के? कि आखिरी में हम भगवान को कैसे पहुंचाने का, ये ना माम उपयांति थे, ताकि वो लोग मुझे पहुंच सकते हैं। तो ऐसा भगवान का इच्छा है। तो भगवान आइडिया देते हमको, भगवान ज्ञान देते हमको। और फिर आखिरी श्लोक जो है भगवान बता रहे, तेषाम एवानुकंपर्तम, ऐसे लोगों को मैंने विशेष कृपा है, अनुकंप, विशेष अनुकंपा दिखाते हैं ऐसे लोगों को। अहम अज्ञानजम तमः, मैं जो जितना भी ये अज्ञान और तमस और अंधकार जो है, ये सारे चीज क्या करते हैं भगवान? नाशयामि आत्मभवोस्तो, मैं उसको नष्ट करता हूँ। जितना भक्त का अज्ञान, अविद्या, तमोगुण, ये सारे चीज को मैं नष्ट करता हूँ। आत्मा भावस्तो, हृदय में स्थित, आत्मा भाव मतलब हृदय में, हृदय में स्थित करके, मतलब अंदर के अंदर इनसाइड जॉब भगवान कर रहे हैं, अंदर के अंदर ही भगवान ये सारे जो जितना भी अज्ञान है, अविद्या है, ये सारे चीज को नष्ट करते हैं। उदाहरण जैसे ज्ञान दीपेन भास्वता, जैसे एक दीप है, जब भी उसका जो ज्योत है हम हम लगाते हैं और इतना उसका रोशनी जो हर जगह फैल फैलते हैं, तो वैसे भी भगवान जो हृदय के अंदर जब भी ज्ञान देते भक्त को, तो तुरंत अज्ञान, अविद्या, तमोगुण सारे चीज दूर रहते हैं, है ना। तो ये दो श्लोक जो है भगवान बता रहे कि इसका प्रयोजन क्या है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं ये चतुर्श्लोकी भागवतम है, यही मेन है। भगवान क्या कहना चाहता है भगवद गीता में कि भगवान कौन है, भगवान श्री कृष्ण। हमारा मुख्य कार्य क्या है कि हृदय पूर्वक, बुद्धि पूर्वक, प्रेम पूर्वक भगवान को सेवा करना। कैसे सेवा करो? कि कृष्ण कथा करो, कृष्ण के बारे में चर्चा करो, कृष्ण का कीर्तन करो, हमेशा कृष्ण के बारे में सोचता हूँ, मच्छिता मदगता प्राणा। और इसमें से हम क्या मिलने वाले हैं? अरे क्या नहीं मिलने वाले हैं आपको? <laughs> भगवान यहाँ पे बता रहे हैं। पहले चीज जो है भगवान खुद स्वयं हृदय के अंदर हमको ज्ञान देते, बुद्धि देते कि कैसे हम भगवान को भगवत धाम वापस पहुंच सकते हैं। दूसरा है भगवान बता रहे कि हृदय के अंदर स्थित है, इनसाइड जॉब करके भगवान अंदर का जितना भी अंधकार है, जितना भी गंदगी है, जितना भी बुरा चीज़ है, वो सब साफ सफाई दूर करेंगे। हरे कृष्णा।